सब्सक्राइब करने माले आपके पात्ना की करन्ट फिलिंग्स के उपर इडिंग देखेंगे और नेक्स सेक्षन क्या होगा और थर्ड पार्टी और उनकी पीछ में अभी क्या चाहजा है यह टाइमलेस रीडिंग होगी जब भी आप चाहेंगे जब भी आपके सामने आएग सकते हैं जड़े हम डेडिंग स्टार्ट करते हैं फिर हमें दिवाई ली गाइड की देखा हमारे व्यूगर्स के पार्टनर अभी उनके बारे में क्या सोच रहे हैं पार्टनर की कोई ना कोई सीक्रेट आपके सामने आ सकता है और वो कुछ भी हो सकता है हो सकता है वो ज़्यादा रिलेजिस हो गया हुँ या आप पहुत रिलेजिस हो रहे हुँ किंग ऑफ स्वrets कोई है जो आपके पार्थनर को पूर भी होना बिल्कुल नहीं चाहते हैं तो अपने पात्नर को लेकर आप कोई भी नेगेटिव चीज नेगेटिव बात नहीं सोचें आपके पात्नर आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं तावर यह बहुत ज़्यादा है गाई पाइफ पैंटिकल्स सेवन ओफ कप्स चलिए अब हम पहले किलियर करेंगे वाव तो सेवन ओफ कप्स आने के बाद में मुझे अच्छा नहीं लगा था तो एंजिस ते लवर्स का काट दिया है और हम यह काट भी लेंगे किंग ओफ पेंटिकल्स अब जब नजर बनाई हुई है अब जब नजर बनाई हुई है आपके उपर तो आप सोच सकते हैं कि वह आपका पीछा नहीं छोड़ेंगे आप लोग बेकार में नेगेटिव हो जाते हैं जल्दी से है नेगेटिव नहीं होना है पॉजिटिव रेंड़ेंगें आपको चलिए आपके पार्टनर्स यह बहुत जाद़ा रेलेजिस हो सकते हैं और आपके पार्टनर भी हो सकता है टेरो रीडिंग देख रहे हुँं और उनकी कोई एक छुपी हुई बात जो उन्होंने आज तक आपको नहीं बताई हो आपके सामने आ सकती है तो आपको घबरानी की ज़़ुरत नहीं है आप बहुत जादा समझदार हैं आप लोग हैंडल कर लेंगे जो भी बात सामने आई कि सामने आने से मतलब है कि कुछ उन्होंने अपने सीक्रेट सोंगे वो उन्होंने आप तक आपको बताई नहीं थे तो आप शेयर करतेंगे इसका मतलब यह है कि आपके पास वापिस आएंगे वापिस आएंगे तभी तो शेयर करेंगे आपके पार्टनर को कोई भी कोई मेल फिगर हो सकता है उनके फादर हो सकता है उनको कोई बेस फ्रेंड हो सकता है कोई भी ऐसा हो सकता है थर्ड पार्टी जो उनको कंट्रोल करने की कोशिश कर रही है लेकिन आपके पार्टनर आपको खोना नहीं चाहते है वो आपके पास वापिस आना चाहते हैं अपनी हर बात आपके साथ शेयर करना चाहते हैं चावर मुमेंट इसको खत्ब करना चाहते हैं आपके पार्टनर भी आपसे दूर रहकर no contact situation में रहके बहुत जादा तंग आ गये हैं वो नहीं चाहते कि अब इस situation में रहा जाएं क्यूंकि इस situation में रहते रहते वो अब कहते ना अगर वो चल भी रहोंगे ना तो उनकी हिम्मत खतम हो गई होगी क्यूंकि third party के साथ third party जब उनको control करने की कोशिश कर दिये हद से जा रही है वो सकता है अगर उनके parents हैं तो उनको choices दिखा रहे हों बहुत जादा उनके पास पास लाइफिंग बहुत जादा options हो लेकिन उनका पूरा ध्यान आपकी तरफ है क्यों क्योंकि यहां पर हमारे पास है the lovers का card अगर आप married है और अपने partner के साथ separation में चल रहते हों उनक आपके शादी कराना चाहती है तो वो उस third party के साथ अपनी family के साथ tower movement लेके आएंगे क्योंकि tower movement आपके साथ तो भी चली रहा है वो आपके बिना नहीं रहे पार है आपके partner आपके बिना नहीं रहे पार है आपको बहुत जादा मिस्ट कर रहे है क्योंकि हमारे पास bottom में भ आपके बिना नहीं हो सकते हैं आपके partner आप अलग बिर्फुर नहीं हो पाएंगे अगर वो कोशिश भी करेंगे ने एंजल मदर यूनिवर्स आपके पास वापिस उन्हें लेकर आएगी वह आपको मेस करें तब इस आपको stop करें सोचल मीडिया के उपर तो अच्छा च्छ कर रहे हैं या थर्ड पार्टी के साथ दूरियां बनानी है वह सब कुछ करेंगे और आपके पास आएंगे यहां पर है काई कुई नोफ वैंट आपके पार्टनर को आपके वैल्यू समझ आ गई है तभी तो आपके पास आना चाहते हैं सोचल मीडिया पर आपको stop कर रहे ह क्योंकि आपसे बहुत जादा प्यार करते हैं उन्हें आपसे दूरिया बरदाश्ट नहीं हो रही है टावर मुमेंट थर्ड पार्टी के साथ लेकर आएंगे क्योंकि आपके साथ चल रहा है मैं दुबारा इसने किलियर कर रही हूं कुछ बात हैं शायद आपको समझ ना हो इसलिए अगर आप सिंगल हैं आपके पार्टनर को उनकी फैमिली चॉइस दिखा रही थी शादी के लिए तो आपके पार्टनर बिलकुल उन सब चीजों में नहीं आएंगे क्योंकि वो आपसे बहुत प्यार करते हैं और अगर आप मैरिड हैं कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ सिच्वेशन ऐसी होती हैं कि फैमिली ही कभी-कभी इशू क्रियेट करती है न तो वहाँ पर आपके पार्टनर को कुछ भी समझ नहीं आ रहा है वो सारी चीज़ां आपके साथ शेयर करने वाले हैं आपको खोना नहीं चाहते हैं आपको बहुत जादा मिस कर रहे हैं आपके पार्टनर आपके पास जरूर वापी स्लॉट कर आएंगे अब हम एनर्ची ओरीकल देख से भी देखता है कि आपके पार्टनर की इस एनर्ची में हैं गाइस पॉजिटिव हो चाहिए और पार्टनर के उपर फोकस बना के रहे कि मैं आपको हर रीडिंग में कहती नेगेटिव चीज़ों को कभी अत्रैक्ट मत कीज़ेगा अपनी लाइफ में हमेशा पॉजिटिव बहेगा गाइस वह सिच्वेशन में बैलेंस लेकर आएंगे आपके पार्टनर इस सिच्वेशन में थर्ड पार्टी से निकल कर आपकी तरफ आने के लिए जितना करे सकते हैं जितने प्लाणिंग कर सकते हैं तुफब 21 सब पुछ करेंगे आपके पार्टनर्स करेंगे आपकी तरफ आने के लिए बिल्कूल नहीं होना है आको पॉसिटिव तुछड़ी नहीं रह आ ninth आपको डूरर रहे कर आपके पार्टनर ज्ञर्व से उसाने तकलीफ तerson सामने से कुछ और बोलता है जो सामने से कुछ ओड़ात करता है अप दोनों की पीच में दूरियां लेकर आ रहा है और आप दोनों के कोई नजदी की ही है आपके पार्टनर आपको खोना नहीं चाहते हैं यहां पर हमाँ पर फॉर ओफ पेंटिकल्स का भी काट आया था नमबर 44 हम एक और काट लेंगे अभी थर्ड चक्रा आर्केंजर चैंपुल गाइज आपके पार्टनर अपने हाट चक्रा पर काम कर रहे हैं अपनी एनर्जी को पिलको लिखटा कर रहे हैं आपके तरफ आने के लिए अपके पार्टनर पावर में आकर सबसे लड़ाई चगड़ा करके जो भी आपके खिलाफ भो लेगा उन सबसे लड़ाई चगड़ा करके आपकी तरफ आएंगे गाईज अब आपको पॉजिटिव रहना हैं यहाँ हमारे पास King of Swords का कार्ट था थर्ड पार्टी यहां पर आपके पार्टनर थर्ड पार्टी किसा लड़ाई छखड़ा करेंगे उनके साथ आपके पार्टनर भी बहुत जादा गुस्से में है क्योंकि आपके खिलाफ किसी से कुछ भी नहीं सुनना चाहरे हैं आप दोनों के पीच में एज मैरीड अन मैरीज स्टेटस और कोई भी आप दोनों की आप दोनों अलग समाद अलग रिलिजन से हो सकते हैं तो आपके पार्टनर आपके तरफ स्टैंड लेंगे ब्लॉस्मिंग आप दोनों के रिष्टे में खुशियां आएंगी नई से शुरुवात होग आपके पार्टनर आपको बहुत जल्दी लेने आ सकते हैं और अगर आप सिंगल हैं तो आपके पार्टनर इस सिच्वेशन में बैलेंस लेक आएंगे और आपको कमिट्मेंट देंगे आपके पार्टनर इस डिमाग लगा रहे हैं पूरा आपके साथ इस रिष्टे को ठीक करने के लिए ठीक है तो आपको हमेशा पॉजिटिव रहना है खुश रहना है और अपना बहुत सारा ध्यान रखना है यह दियाज के हमारी रीटिंग आयोग आपको पसंद आई होगी पसंद लाइक इन सब्सक्राइब जरूर करें हमेशा खुश रहें बाई